मुखले बिच्चो भूच ना करी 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 बिच्चो भूच ना करी बिच्चो भूच ना करी हमारे साथ हैं जो अपनी ओडिशन्स देंगे और इन में से फिर कुछ लोग फाइनलाईज होंगे और वो हमारे अगले मरेले का हिस्सा बनेंगे जो एक्च्चो ल कॉंपेटिशन जो हम कॉंपेटिशन की बात करते हैं तो व्यूवर्स हम डिसिजन्स लेते हैं सबकी मुशावरत से सबसे मुराद अफकॉस हमारे जो जज हैं और हमारे जज के साथ साथ हमारे जो म्यूजिशन्स भाई हैं आईए अपने म्यूजिशन्स से मुलाकात करते हैं अपने बहु आज की क्या एक्सपेक्टेशन है आज वक्कम और मुकाबला सकत होगा हमारे पास बहुत से जो है वो कंटेस्टेंट्स है और आज आखरी दिन है आज हमने डिसाइड किया कि हम अडिशन को क्लोस कर रहे हैं माशाला इतना अच्छा रिस्पॉंस आया और इतना ज्यादा रिस अच्छा अरेंज है तो इंशाला तला अच्छा प्रफॉर्म करेंगे सब लोग कुछ कहना चाहेंगे आप इंशाला बहुत अच्छा मुकाबला होगा बच्चे समझ रहे हैं हर बात को तो तियारी करके आए अपने सही अनीस यॉर फर्स डे सोच समझ के आपको बता ना कि एक चॉइस एक हमारी मुजिशन्स चॉइस होती है डेली तो आज आप भी किसी एक कंटेस्टन को सेलेक्ट करेंगे जो आपके फेवरिट होंगे और सबसे पहले हम आप लोगों को माजन देंगे उसके बाद हम अपने जजजिस के तरफ दाएंगे डन डन ओके सो वीवर्स आज कुछ जरूरी एक अनाउंसमेंट है वो यह है कि आज हमारा लास्ट है है औरिशन का लास्ट डे के बाद कल जुम्ह के रोज जुम्ह मुबारिक को हम मुलाकात कराएंगे आपकी हमारे सारे कंटेस्टन्स है जो फाइनलाइज हुए हैं और कल एक गाइड़न्स होगी देखें जो हमारे जजज हैं जो उस्तादों के उस्ताद हैं दीम भाई वाड़ मैन अब बात यह है कि क्योंके वो पूरी दुनिया में जाके इंटरनेशनली लोगों को गाइड भी करते हैं लेक्चर्स भी देते हैं बलके कल मुझे दो तीन लोगों ने डियम करके का कि ओ वो तो मेरे उस्ताद रह चुके हैं तो मुझे बड़ी खुशी हुई और उसी लेवल की उनको रिस्पेक्ट और रिगाड देनी चाहिए सो आज फाइनली जो लोग डिसाइड होंगे उनको और पिछले तीन दिनों के जो कंटेस्टन्स हैं उनको कमबाइन करके कल अल्मूस्ट एक गेट टुगेधर है लेकिन उसमें सिखाया जाएगा और गाइड किया जाएगा और ये भी अनौन्स किया जाएगा कि मंडे को कि इस चीज की तैयारी करके आनी है लेकिन खैर अभी हम अपनी ओडिशन की तरह बढ़ते हैं क्योंके वक्त बड़ा कम है तो सबसे पहले तो वेलकम करते हैं उस्तादों के उस्ताद उस्ताद रदीम सलामत को अससलाम आलेकूं हला कंए हरोज अब खुद हिरो बन के आ जाते हैं तो आप की श्ची सिखाएं गया खुद भी आपके पिसे १ारा अवहें चीज सब तीक है जी और काम बहुत पखा होगा आप में आज 15 करले हैं सारे बहुत अच्छा गाएंगा shadi इसके से करें हैं, इंशाला करेंगे, प्लीज, अच्छा होगा ये कि आप सब आके अपना, आपकी जासत से बच्छे बैट गें, बच्छो आब बैट जो, अच्छा, एक सबसे पहला हमारा कंटेस्टेंट जो स्टार्ट करेंगा, यह जो मारी प्यारी सी गुरियां है, आएं आजा मेरा बेटा, इनको हम माइक देंगे, और स्टार्ट करेंगे फर्स कंटेस्टेंट से, और हमारा जो हर कंटेस्टेंट है, वो यहां पे आके सबसे पहले हमें गाइड करेगा, बेटा यहां पे आजाओ, यहां पे, यहां पे, यहां पे, अच्छा, बेटा अपने बा औरıs क्चास्तर लेक्ट जो है जो लिए ने मेर अब जज़ लेने मेरा नाव मैं था मर जानिया मैं था मर जानिया जदु हो ली जई ने पिराना जदु हो ली जई ने पिराना मैं था मर जानिया मैं था मर जानिया है वेज़ तो हो लिजे लेले मेरा नाम सुनिये तो भूख मेरे सुनिक दिरी भूख मेरे सुनिक दिरी भूख मेरे सुनिये तो भूख मेरे सुनिक दिरी भूख मेरे मेरे नाले हो जया करना सलूख मेरे दिरी भूख बैटे खुट के नाबर मेरे बाँ मेरे खामर जाने आप दे खामर जाने आप मेरे जाने आप आये हाये ज़ग हो जी जी ने मेरा नाम स्टार्ट की बात आज करेंगे हम क्योंकि बहुत टेक्निकल हो गई है एंड हो गए तेखिए अगर मेरा बच्चा मुझे यह कहेगा कि मैं दो साल से सीख रही हूं तो इमेजिटली आपके जहन में यही आता है कि वो कल अपने नोटीस किया था वो इanska जा रहा रहा है और वह बहुत ही आला नोटेस है यह वो हम सब कर रहे थे शेरदाद भी कर रहे थे मैं भी कर रहा था वो यह वोता है कि जब यह आते हो ना आके कोई बुरी बात नहीं होती आप अपने नोट को करें ताके कीबोर एक बार दिखा दें शुरू हो जाए अब जब स्टार्ट कमजोर होता है नहीं तो फॉर्स्ट इंप्रेशन मैं एक लिसनर की तरफ से बोल रही हूं मेरा बिल्कुल ना तो उसको समगा एक्सपीरियंस है नाई नॉलेज है सर जब उस्ताद बैठे वे तो मैं कौन हूं कुछ कहने वाली लेकिन जब आप आते हैं तो आपका जो पहला इंपक्ट होता है ना उसी से डिसाइड होता है के बाकि के दो तो जा तीए मिनिट का गाना मैंने सुनना है के नहीं सुनना बोरेंगे स्किर करो मतलबैरी बेटा मतलब सर अब मतä है गाया आपिशा बहुत अच्छा लेकिन स्टार्ट में चलते-चलते संबल ना नहीं चाहिए समझा लिए आपको य॥ शंबलिके सं इन्वाल्मेंट है, हम उसको, क्योंके हमारे लोग कहते हैं, हरकत हैं, जो की हैं, वो बात हैची, जो अबर दो एक्स्टा रूदारी की, वेल डान, लेकिन बेटा, फीटबैक तो देनी जरूरी है न, फूर फ्यूचर, आज़ो मेरा बेटा, वेल डान, नेक्स्ट वेलकम बात हैं, नायाब, जाहरा हमारे साथ हैं, असलाम अलेकूम बिटा, अपने बारे में क्या बताओगी बेटा, मैं बहुत चोटे हुते से गाली हूँ, पार गाले का शौक था, तो बस इसी तरह से, कुछ सीखा है, ने, सीखा नहीं है, घर पर बस गाते तोड़ा सी चलो, over to you, मेरा बच्चा चांद निकला है, तुझे भून में, बागे की तरह, रात भैने है तेरे, सुर में आजन की तरह, रात भैने है खुष्क पैता की तरह, लोग उड़े जाते हैं खुष्क पैता की तरह, लोग उड़े जाते हैं शहर भी अब को नजन आता है, जंगल की तरह, रात भैने है तेरे, सुर में आजन की तरह, रात भैने है तेरे वो जो जुगन भी आजकर एक music scholarship की तरफ जा रही है, यह scholar बन रही है आज फिर उसने सही judgment, स्टार्ट की judgment पे उसने पूरा concentrate किया हुए अच्छा वो हम तीन उसके में पहलू जो हैना मेरे नस्दीक वो यह हैं, कि इनसान शुरू होता है, कुछ कैमरास, कुछ लाइट्स और कुछ लाइव, इस सारी चीजों को देखते हुए चलो आप, start आप का गलत हो गया कोई बात नहीं, आगे आप संभल गए और बहुत अ हाथ से, अच्छ अब लाइको हम किसी तरह धांप नहीं सकते, चुपा नहीं सकते, क्यूंकि वीवज़ देर, वो वाचिंग यू और लिस्निंग यू, हम राइट और रॉंग जी, इलकुल चाहिए, अब वो हम चुपा नहीं सकते, आपने बड़ा अच्छा गाया, बहुत खुशक आंखों से भी, यहीं हंतरा, वान टू थ्री अब यह ना, आप मजे में पढ़ जाते हो, आपको अच्छा लग रहा होता है, उसका फीलिंग आपको अच्छा लग रहा होता है, तो आप वहाँ डिले कर देते हो, और जब डिले होता है, तो रिदम स्लिप हो जाता है, फिर के ने, खुशक पातों यह दो आपको अच्छा कुछा लोग रूड़े जाते हैं, फिर की अधिता लोग रूड़े जाते हैं, यह होता है, पातों Thank you, come back. Very nice, son. Well done. Okay, son, this is also a talent. Come on, my child, sit down. This is also a talent. Pick it up. Some people don't have the capacity of learning to learn. Whatever they come to, they go to that. That's the fact that you were picking up, that's a good thing. Which means that you have the potential of learning. Look, I would like to say that it's not your fault. That was Madhah Miri of Sur. Oh, it's been a good thing. You are involved in good feeling. We are not taking fault. You are asking for concentration with rhythm. That's it. Okay. Soya. Nawaaz. Assalamualaikum. Waalaikum salam bittae. Ma'am, I'm shocked from my childhood. And my father taught me. My father is very sportive. Do you sing abu professionally or shocked? Shokia. No, Shokia is very sportive. They sing many. Very good. Go my son. Hold on. Then do that again. Hmmmm. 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 सावाच आया ये तो पान मोसम होया ये बेमान मैं ते मेरा दिल पर जानी मैं निया ते प्यार गहानी सावाच आया ये तो पान मोसम होया ये बेमान शोक नजार ये ते बेमान मिल के तूरे पे प्यार दराही जब तक साने तेरी कसमे सर एक ब्रेक की तरफ जाते हैं ब्रेक जब वापस आएंगे तो आपकी फीडबैक लेंगे जोया अवास पे जोया नवास के बारे में क्या करेंगे जोया आप शुरू हुई हैं तो बस आप शुरू हुई जोया नवास के बाद आप फिर शुरू हुई हैं दुबारा फिर शुरू होगी बात समय नहीं ना के होता है यह कि कभी आपने कुछ कहा तो हम जोलों में पढ़ गया के यार शी विल बी और राइट कोई मसना नहीं लेकिन और राइट वाला काम अभी तक हुआ नहीं है तो आपको हम रिक्वेस्ट करेंगे पॉर अर कमिंग इंशाला कॉंपिटिशन अभी अभी देखते हैं अभी बाकी बच्चों को पिर शुरू नहीं अब उसको मुझे यह क्यूंकि वो उसको चांस देना भी नहीं बन रहा बिकोई मैं दे रहा था जब वो गा रही थी चा करने है बिटा अबीज आजो मेरा बिटा चलो अली रजा ची बिटा अपने बारे में क्या बता होगे अलेकुम वालेकुम सलाम आप आप अश्रूडएंट एन मुझे का रहा हूं आज मैं लाइयां लाइयां गा रहा हूं यहार बड़ा अच्छा लगा के पैशन बहुत करना मारे में बड़ा करना मारे मुझे कवए अच्छा चाहिए को बिटा अख अबराया। में आप करना है। आया हूं पीक कुछ सव बाद मॉदखिए अग्रेशि भारे मीच वानी इजासकार्ण हुआ हुआ है मेरे को ओलनाव मैं लुपी गई या डोलनाव मैं लुपी गई या लाईया लाईया सदे रादे भूहे वे मैं तेरे लेई खोले हुआ ही ना तु कदे हुड़े एक्षिया तोले तेरे नाल डुबना म तेरे नाल परना तेरे नाल जीना तेरे नाल मरना प्यार मेरा तु तकडी चितोले ना एक दिन सी रया मेरे को ओलनाव मैं लुपी गई या लाईया लाईया आप ऊनाव में लुपी या खेंड़े तो नाल चुछ तोले सब्सक्राइब जाम में लुपी तोले कि हमिले लुपी और पर्फॉर्मर तेरी बदमाशीर में लुपी लुपी टेरे वाईया सिच्छी बात में कह रहा हूँ और साथ माशलाश लगा हर वकत ना मस्ती के मूड में होता है लिसन मामा मैं कहती ही मैं तैने एक चैनला वागी बट लाड भी बढ़ाता है करो कि आ हम किसी को रोकते हैं तो यह भी तो में रही है और आपने जितना भी एड नहाば के आप लिए और य स जकता हैंड और इस गुपजिशन को नहीं और इस कॉंपोजिशन ना इंभाड अम शब्वार मैं कि यंदू DAVID थो मना प्र लाना है जी बेटे, अपने बारे में क्या बता हो गया में बचे? असलाम लेकुम सरे मेरा नाम मुहमद फरूक है, मैं स्टड़ी करतू हूँ, मुजीक बस शोकी है तो इसलिए बस शोकी है लेकि इसको अपना प्रफेशन भी बनाने है इतनी अनाउंस्मेंट करने के बाद फिर नहीं आपको पता चलता है यार अभी हूँ करो इतनी अनाउंस्मेंट करने के बाद फिर नहीं आपको पता चलता है यार अभी हूँ करो में ओंदे नाँ वासले में नराजगी कागजी सारी तेरी मेरे सोने आँ सुने ले मेरी दिल दियां गला करांगे नाल नाल बैके अख नाल अख नो मिला के दिल दियां गला करांगे रोज रोज बैके सच्चिया मुहबत आने बाके जी हां वेलकम बाक वीवर्स और अभी हमने फीडबाक लेनी है अपने कंटेस्टेंट पे जिनका नाम है महम्मद हुजैफा करेक्ट नहीं सॉरी मुहम्मद फारूक माई मिस्टेक आज कंटेस्टेंट ज्यादा है और तबाक की काप बेटा आजाएए हाँ जी अपने बारे में क्या बता होगे हमें मयानाम मुझ जासफा जिप्शेद है और मैं पंजाब कुली से 2nd year कर रहा हूं और singing मेरा शोक है और इसे अपना profession मनाना चाहता हूं बबब बड़ Sun प्राइब दिल में तेरी भूली हुई आदाई जैसे सहराओं पे हूले से चले बादे नसी जैसे बीमार को बेवजह करारा जाए आप बैठे हैं बालिन पे मेरी मुत का जोर चलता नहीं है आप बैठे हैं बालिन पे मेरी मुत का जोर चलता नहीं है आप बैठे हैं बालिन पे मेरी मुत का जोर चलता नहीं है मुत मुझे को गवारा है लेकिन क्या करूँ दम ने कनता नहीं है क्या करूँ दम ने कनता नहीं है वेरी गुड आप ने अच्छा गाया लेकिन एक आपसे हुआ है आपने सोर बहुत नीचे रखा और क्यूंकि आपकी आवाज की रेंज जो थी वह आप इस नोट से यह कौन सा नोट रखा है जी इफ्लैड मैनर तो जरह थोड़ा ऊपर रखके आप कहते तो और खुश्खत होता और ही प्यारा सा हो जाता लेकिन फिर भी ओर आल गुट शाबस बेट जी नेक्स्ट कंटेस्टन की तरफ चलते मारिया इकबाल आओ बेटा जी बेटा आपने बारे में क्या बता होगे हमें मैं सिर्फ इतना ही बताओंगी के स्टुडेंट हूँ और माइक करीब सिंगिंग का बच्पन से शौक है और पैशन मनाना चाती हूं इसे आगे प्रुफेशन मनाना चाती हूं ओवडिया ओसोने दिया चूडिया ओसोने दिया चूडिया तूगला करे कूडिया मरिंदा यर्मान है रखेने सातों दूरिया मरिंदा यर्मान है रखेने सातों दूरिया सेजण गेरान घर जाने साडे शिकवे तू करबाने सेजण गेरान घर जाने ताडे शिकवे तू करबाने रपोटा सानू पूरिया तू गला करे कूडिया मरिंदा यर्मान है रखेने सातों दूरिया बस इतने ही मैं कहूंगा जी कि सारा आपका दो चीज़े मिक्स कर दिया आपने रिदम आपका बहुत अच्छा था और सौंग की स्लेक्शन एक फोक स्लेक्शन की आपने लेकिन अंत्रे में आप सुर को कहीं और चले गया वो अंत्रे का संत्रा बन गया कोई बार की पीस काओ दान्तों की हिफाज़त के लिए दान्तों की प्रोटेक्शन के लिए दान्तों की खुबसूरती के लिए एक बहतरीन और मुकमल टूथ पेस्ट है क्योंकि इसमें तीन ऐसी अच्छा शामिल है जो इसको एक बहुत ही अमेजिंग प्रोड़क्ट पना देती हैं जैसे कि इस सुफेध हो जाते हैं सो दान्त प्रोटेक्टिट भी हैं आप उनकी हिफाज़त भी कर रहे हैं आप उनको खुबसूरत भी बना रहे हैं और आपकी सांसे भी से महक जाती हैं मैं हमेशा एक ही बात कहती हूँ कि दान्तों को प्रॉपर तरीके से ब्रश करने से जो मुह से स् आवेल करें अगर आप पी चाहते हैं कि आप कोल्गेट स्पार्कल का एक अमेजिंग सा गिफ्ट हैमपर जीते हैं जो यह इस वक्त आपके सामने हैं आप 03209463502 पर हमें वाटसैप कर सकते हैं अपनी एक तस्वीर कोई भी आपने एक तस्वीर खेंचनी है जिसमें ट्राइ करने का मौका मिल जाएगा वाफिर विक्दार में तूथब्रश भी है इसमें और भी बहुत सी मज़े मज़े की चीज़ें हैं आपकी डेली यूस के लिए आपकी होम यूस के लिए तो जरूर ट्राइ कीज़ेगा और चुटी सी ब्रेक लेंगे ब्रेक वापिस आएंगे तो बिलाल शौकत को सुनते वे आएंगे बढ़ते हैं बिलाल शौकत की तरफ जी बिलाल अपने बारे में क्या बताएंगे है मेरा नाम बिलाल शौकत है और मेरा आवल पिंटी से आया हूँ बच्वन से गाने का शौक था तो अल्ला पापा को जन्रत नसीब करें वो भी इस दुनिया में नहीं है तो मैंने उन से जो थोड़ा बोच सीख है वो आपके सामने कोशिश करूँगा सर की अजाज़त से कौन थे आपके फादर मेरे वालिस्वाब का नाम शौकत मन्जूर था क्या बात है जी क्या बात है क्या बात है बहुत ही बहुत बढ़ा नाम हमारे सहत का हमारे इस मौलक में बहुत बढ़ा नाम क्यूंकि हमें जब आप अपने बज़र्गों का जिकर करें तो हमारे प्रो रोम राम तेरा नाम पुकारे एक हुए दिन रैन हमारे हमसे हम ही छिलके है एक बनाए बिदे इंडियन काना है बद इस इस मुवी सॉंग बेटा इंडियन फिल्म का गाना है तो फिर कॉपी राइट का इस्यू हो जाएगा जी मेरा बेटा पाकिस्तानी सुना है आप कुछ भी सुना सकते हैं इसमें का है प्रदेश गयो प्रदेश हो आए ते तिर्या नित वतना वल लोड़ा कमली करके छट गे उमाया ते बैठी कख गलिया दे रोला तेरे बिना रोगी होए प्यासे तेरे बिना रोगी होए प्यासे रे तेरे बिना रोगी होए प्यासे रे तेरे बिना रोगी होए प्यासे रे प्यासे विजिए शिके से रे जिए आज़व अच्छ नेक्स्ट है इर्तजा जी बिटा आज़व इर्तजा आप हमें क्या बता होगे अपने बारे में जी आम फॉम गुजरात और मैं सेकंडर का स्वज्टन तुळांट हू तो सिंगिंग बस एक पैशन है तुछिया, पैशन पिर इस जनम में मुलाकात हो ना हो लग जागले के पेशन पैटे ये भी इंडियन गाना है नेक्स आप अभी अब को खादे लिए लिए लोगों का एक बड़ा क्लियर माइक पे मैं कहा रहा हो मुझे थोड़ा सा पिर टाइम देदें मुझे अब कोई पाकिस्तानी जल्दी से पाकिस्तानी गाना है नहीं आता चले बिटा आजा बैच जाओ नेक्स्ट उस्मान एहमद लेखें आपने मुल के लोकल सॉंग परफॉर्म करने हैं हम अपने कंट्री के सॉंग को सुनते हैं उसके लाव वैसे भी आपको पता है किया सिच्वेशन है सब्सक्राइब आपने बारे आपने बारे आपने पर आपने इसमान एवन जी स्वाम लेकुम मेरा नाम उसमान है तीन चार्ट साल की एफट से तो आज हैं आज हो खुशी है इस बात की और A-Plaz की टीम का और उनके सारी मेंगमेंट का शुकर गजारू जों नहीं नहीं इ तो पीज उजाद कुटें पजाबी साथ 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 जी खोलना दोलना जरा मुखडें दीचा भी उरा करवे मैं दिल वाला भूआ खोलना दोलना वे दोलना रख ले सगाली मैंनु को बुलियां तेरे देने हमेशा तेरे बोल रख ले सगाली मैंनु को यह पता है मुझे जुगन आंखें दिखा रही थी कह रही थी कि मुझे कुछ हो रहा है मैंने इतना नहीं कहा है मैंने पस आंखों से इनको इशारा किया पता है क्या है एक तो I want to say this please I'm sorry पहले एक तो आप पर सूट नहीं कर रहा यह गाना गाने की सेलेक्शन आप लोगों में बदास्ट समझके यह नहीं दभी शूँग है सूट करनी वाली बात है आप बात नहीं अंडिस्टा है हर बंदार आर्टिस्ट का गाना नहीं बैठता So I mean अगर आप मेधी असन के बहुत बड़े फैन है लेकिन आपकी आवाज ही नहीं उनकी साह दिन सिंक होती और आपकी टोन ज्यादा आतिफ असलम टाइप है तो फिर आपको उस तरफ जाना चाहिए अगर आपको पसंदा तो अच्छा नहीं था आप पर सूल भी नहीं किया अबुल्ला इर्फान प्लीज आजाए प्लीज मैं पिछले तीन निन से कह रही हूँ और अफकोस हमारे उस्ताद कह रहे हैं कि सॉंग की सेलेक्शन सोच समझ की किया करें कभी कभी हम मैडम जी का या किसी और का किसी अन्नोन आर्टिस्ट का गाना गाले अगर आपकी आवास पे सूट करता है हम इस चीज़ से नहीं इंप्रेस होने वाले कि आपने मैडम जी का गाना सुना दिया या आपने मैधिय हसन साब का सुना दिया कि अनुसरत तटली खानगा में में अपकानों को हाथ लगा लिए बड़े लोग है यह लेकिन इन बड़े बड़े लोगों के जब हम काने परफॉर्म करते हैं तो बल्के जजमंट और सखत हो जाती है क्योंके पूलो ने किस अंदाज में गाया आपने कैसे पेश किया क्या उ क्या अफ़ ऐसे अपने जांस ने यह थि को आपने जांस ने थिया वैसे अपने रिक्मेंडेशन नी ही सिरक फश्क नजी कोई ख़ो इन्डीन या पाकिस्तार अगरा भी मुल्ट बड़े बड़े इन एंडियन मुवी ज़ए गई रिकरेंगा आप उन गुसा अरे लिए कर आप आजाएं प्लीज थैंक यू आ बिलाल हाश्मी यूस गुस्ताखी और इनप्रोप्रियट बहेवियर ना तो मैं एक्सेप्ट करूंगी अपने उस्ताद के सामने और अपने सीनियर के सामने इट इस अनिक्सेप्टिबल बहेवियर ये पूरी दुनिया में ये बड़ी क् है कि आप पाकिस्तान में रहते हुए इंडियन या क्रॉस तो बॉर्डर की चीजे ना गा सकते हैं आप उनको आगे लेके बढ़ सकते हैं जी भया आपका नाम क्या है मेरा नाम मुहमद बिलाल रजा है और मैं बेसिक सना खान हूं तो मेरे दोस्त की महर्बानी है मेरा कजन है जिसने मुझे रात को बताया तो मैंने आपकी टीम की गुदारिश की और मैं बड़ा शुकर गुदारों कि इनोंने इस बंदा है ना चीज की गुदारिश सुन ले और आज इसकी बदौलत मैं आपके सामने हूं और अगा है आपके फ्रेंड में उमर फ्यासार अश्या आपको भी आएं और आपको भी लेकर आएं बेरी नाइस अब यह देखें नहीं यह मुहबत और यह सपोर्ट है जो है जासे अपने ही सोच दरेंदे सर अजाज़त जी बिसमिल्ला के सानूंगल मिल शौग तोला के सानूंगल मिल शौग करिक तोला के सानूंगल मिल शौग तोला के सानूंगल मिल शौग तैसो अज़ मिल शौग तसोबर यहकल मिल शौग तच्बन शौग अशी यारा ते महियारा देंदे प्यार तो जिंद गिवारा इक वार मिलो तुसी वर मिलसो एक वार मिलो तुछी वार मिल सो, दसो अज मिल सो, या कल मिल सो, या कल मिल सो, कदो लाके वेरी नाइस, वेरी नाइस, पिटे, सर क्या कहेंगे, एक मिल सो दाए ना, है, मिल सो में गुंगे ओ, बहुत अच्छे, शाबाज, और जो आखरी आपने तबले के साथ, जुगल बंदी जो की, उस जुगल बंदी में थोड़ा थिरके हैं आप, लेकिन क्योंके परफॉर्मस क्योंके उसे क्रेड़िट को एक बात काऊं कि, कि ही ट्राइड, मैं यह बड़ी एप्रीशेट करती हूं चीज के थोड़ा सा रिस्क लेते हैं तो उसमें फिर कुछ मार्जन मिलती है, और आपके सामने तेस करना है, यहां नेक्स्ट हमें कौन जोइन करेंगे, आजाईए बेटा अपने बारे में हमें थोड़ा सा बताईए और आईए इसके इलावा कि आप एक बहुत अच्छे दोस्त है अश्राम लेकुम जी मेरा मुहमद उमर फियाद हाश्मी है और हम दोनों इसाहिवाल से आए हैं और बाई ने जो का हर बंदे का अपना नसीब होता है अगर नसीब होई विन तो यह करेगा इसके आए हैं तो मैं इसके निचाला इसके बता तो मेरा बता दी है अब को भी शूक है जी शूक है अगरेक के बाड़े साह दोनों याराइड जाए इस साह थी जादव है जादे के बाद के बाद में बेटा आ पको सुनूंगी ठीक बाद थोड़ी से चलो ब्रेक में प्रैक्टिस ही कर लिना मेरा बिटा ब्रेक के बाद वापने साथ है आप बिलाल है ना ओके रबने बनाया वेलकम बैक फ्रम दे ब्रेक विवर्ज दो रुसी भी कौमें वापिस आगी है ब्रेक में उनको जड़ा घसीट के हम दोनों बच्चों को वापिस लेके आएं कि तुम रुस किस बात पे रहे हो इर्चजा को तुमने चांस एंड में देना ही था जो उसको कहा था कि तुम कु साल के बेटे की माँ हूं तो मुझे बता है कि यह उतरा मैं तो लाड़ किस पर हुम है तो लाड़ी नहीं में मैं क्यों लाड़ा है फागले तुम दोनों को एंड में अब सुनना है इर्चजा पहले जाएगा उसके बाद आप जाएंगे लेकिन अभी जो सीक्वेंस हैं उ जी जमाना की जाएंगे दिल जिते देलायावें किने जाल विछावें आवें अलग अत्मावें मुहबत विक दीली जमाना की जाएंगे प्यार नुकारो बार न समझो मजबूरीनु प्यार न समझो दोलत नु हत्यार न समझो जेडा अपनी मनावें कुख किते मी न पावें कल्ला वैगे पच्छतावें मुहबत विक दीली जमाना की जाने मुहबत विक दीली जमाना की जाएंगे आप दोनों की यारी जो है वो समझ आरी और आप दोनों जो मिलके बैठके और एक यह जो का जो पैटर्न आपने चूज कर रखा है और यह कल्चिरली बड़ा स्ट्रॉंग है इसमें इन्वाल्मेंट हो जाती है बंदों की और आप दूसरी बात ही है कि आपने अच्छा अच्छी परफॉर्मस दे रहें सेद अजमल बुखारी बिटा माइक पी पकड़ लो और आज असलाम अलेकूम वालेकूम स्लाम मैम कि जब हमारे बचे दाड़ियां हो गालेते है ना लगते तो बड़े प्यारे हैं लेकिन फिर बेटा कहते हुए जरा अप जरा आप जरा मन्दा को रहा होता है दाड़िया लेकिन आप काफी होगा क्या आजाना स्पेशली लड़कियां तो बिल्कुल भी ना होगा है जाड़िया जी बेटा बोई सारे होगाले जी बताइए जी माशाला आपको शो मेरी बाबी और मेरे घर वाले बहुत शोक से देखते हैं तो वो देख रहे थे उन्होंने फिर मुझे बुलाया उन होगा क्या गज्सराएफ दिर कंदे की बताइए बहागा। क्वाजा जी मलच पाहला देलडल गिया मेरे तो गंपरे रहने मैं लच पाहला देलडल गिया मेरे तो गंपरे रहने मैं लच पाहला देलडल गिया मेरे तो गंपरे रहने मैं लजबा लांते लड़ल किया मेरे तो गम परे रहते मेरी आसा उमेदा दे मेरी आसा उमेदा दे सदाबु ते हरे रहते मेरी आसा उमेदा दे सदाबु ते हरे रहते बहुत अच्छे आप माशाला से मुझे जो स्टाइल ओफ सिंगिंग नहीं मैं कह सकता लेकिन मैं कहीं रॉंग ना हूँ आप नात खानी भी करते हैं बस प्लीज कम अन से इसी लिए मुझे इनकी आवाज इतनी उसूरत और प्यारी लगी क्योंकि वह एक आता है element जिस तरह आप तोनों बच्चों में भी था माशाला जी बेटा उमेर अली इस अपनी शकल ठीक कर लो कुछ गालोगे कर लो सोच लो कुछ अभी तक टेंशन में बैठा हुए कि मैं क्या सुनाओंगा अभी तू कॉम्पेटिशन में अगर तुम में से कुई से आप में से जो स्लेक्ट होगा आपने मेरा अगर आप लोग की द्वाएं साथ होई तो कहीं नहीं पहुंच ही जाएंगे तो चमकते चांद को उस्ताद सलामत गुलाम इलिखान साब का कोशिश करने जारो हुए ठीक है की जाएंग् का को कै की जाएंग् चमकते चांद को तूटा हुआ तारा बना डाना चमकते चांद को तूटा हुआ तारा बना डाना मेरी आवारगी ने मुझको आवारा बना डाला चमकते चांद को तूटा हुआ तारा बना डाना मैं इस दुनिया को अक्तर देखकर हैरान होता हूँ मैं इस दुनिया को अक्तर देखकर हैरान होता हूँ न मुझ से बनतका चोटाता घर दिन रात रोता हूँ खुदाया तूने कैसे ये जहां सारा बना डाला वक्ते चांद को तूटा हुआ तारा बना डाला तैंक यू उमेर एली वेल डान आ जाओ उमेर एली गुट ओके अब ऐसा करते हैं हम ब्रेक की तरफ चलते हैं ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हमने इतजा को भी सुनना है और ओर एमोशनल अब्दुल्ला एर्खान को भी सुना है ब्रेक के बाद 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 बाइ बाई सालॉन हेलो आंड फ्रेंच अफ्कोस हमने आपको गिफ्ट हैंपर जीतने का भी तो मौका देना है ना व्यूवर्स और व्यूवर्स फैबूलोस किफ्ट हैंपर फ्रॉम आंड फ्रेंच आप एक वीडियो दिखाऊंगी उसके बाद आपको बताऊंगे के हमने करना क्या है आए वीडियो देखने हैं वाव कौन सा सालॉन बाई बाई सालॉन हेलो आंड फ्रेंच आपने कहना है और एक भी सेकंड तक की वीडियो हम हम बना के भेजनी है और आप चीच सकते हैं आंड फ्रेंच की तरफ से ये एक अमेजिंग गिफ्ट हैंपर और 0320-946-3502 पे आपने भेजना है आंड फ्रेंच एक एसी है रिमूबल क्रीम है जो बहुत ही एफेक्टिवली और जेंटली आपके गहर जरूरी अन्मांटेट पाल जोहन को रिमूफ कर देती है आपकी स्किन बीसिल की सॉफ्ट हो जाती है और 3-6 मिनिट के अंदर अंदर आपको आपके डिजायर डूर्ट मिल जाते हैं बलकि स्किन पहले से भी ज्यादा सॉफ्ट हो जाती है प्लस इसके अंदर एक बहुत ही अच्छी रोज फ्रेक्रंस है जो अविसी एक बड़ी प्लेजन्ट स्मेल होती है और इसके फॉर्मूला के अंदर बेबी ओल और मॉस्टिराइजर शामिल है तो आपकी स्किन को एक सैटन सॉफनस मिल जाती है कीपिंग दे मॉस्टिर इन्टैक्ट तो फाइव मिनिट्स के अंदर आपको सैलोन के लेवल के रिजल्ट मिल जाते हैं यह बड़ा ही किन्मीनेट है रिमूविंग ऑप्शन है वर्सेस गोईंग तो दे सैलोन जहां पे आ अब आप लोगों से यह बात रिमाइंड करूंगी कि दो अभी हमारे पास कंटेस्टेंस बाकी हैं एक थोड़ा सा सॉंग सेलेक्शन का इस्यू था और दूसरे हमारे कंटेस्टेंस भी बीच में रह गए थे तो अब हम इन दोनों को सुनेंगे उसके बाद पांचों कंटे के लिए तालिया बजाएंगे और बड़ी हिम्मत चाहिए होती है व्यूर्स यहां पे स्टेज पे आके इस फोरम पे आके परफॉर्म करना जरा सा कॉन्फिडेंस शेक हो जाए तो आपकी परफॉर्मेंस पूरी लेवल पे एफेक्ट होती है इर्तिजा बेटा आई यू र लग दाजी मैं तेन्नों समझावां की ना तेरे बजु लग दाजी तू की जड़ प्यार मेरा मैं करूं इंतदार तेरा तू दिल तू यू जान मेरी मैं तेन्नों समझावां की ना तेरे बजु लग दाजी मेरे दिल ने चुन लिया ने तेरे दिल दिया रहा मैं तेन्नों की समझावां का की समझावां सर मैं एक बार बताओ एक लेवल अव नर्वसनस भी है पता क्या अभी आपने अच्छा शुरू किया अब जब आपने शुरू किया तो सारे नी पूरा पाकस्तान कॉंशिस हो गया होगा कि जो उपर वाले नोट्स हैं वो कहां से आएंगे क्योंकि जब आपने शुरू किया ना तो मैंने इनको एक्चुली देखा कि यह तो बड़ा अच्छा आए नोट से शुरू कर लिया कोई बात नहीं अब हम तुम नहीं अप्रोच करोगे नेक्स टाइम मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को कि जब हमारा सुरसितारे दूसरे सेशन में जाएगा हम खुद फोन करेंगे तुम्हें और तुम्हारी त्यारी स्ट्रॉंग होगी तुम्हाओगे जीते रहो नेक्स्ट आप हमारे पास अब्दुल्ला इर्फान है ठी बिटा अपने बारे में अब अपने बारे में क्या हता होगे कि अपने बारे में अपने बारे में कुछ रात से और मैं अपने कंप्लीट किया चनाप ग्रूप अफ कॉलीजिस से तो उसके बाद फैमली बिजनस जोइन किया दो तीन साल लेकिन आप सिंगिंग का शोक है तो सब को चोड़ के यहाँ आगा है अब अभी स्ट्डियर हुँँँँँ चे है नहीं हुँँँँँड़ करता है तेरे नाम पे मेरी जिन्दगी लिख दी मेरे हम दम हासी का मैंने जिना जिना कैसे जिना हासी का मैंने जिना मेरे हम दम ना सिखा कभी जिना जिना कैसे जिना ना सिखा जिना तेरे बिना हम दम सची सी हैं ये तारीफें तिल से जो मैंने करी है जो तु मिला तो सजी है दुनिया मेरी हमगम आसमा मिला जमी को मेरी आदे आदे पुरे हैं हम तेरे नाम पे मेरी जिन्दगी लिख दी मेरे हमगम हसा मैंने जिना जिना कैसे जिना हसा मैंने जिना मेरे हमगम लो जी तो क्यूंके गुजरातियों में सुर पाया जाता है ये मैं बात बता दूँ गुजरात खारियां ये इलाके सुर से लबरेज हैं लाला मुसा से शुरू होता है काम और बात अच्छा मौला ने वहाँ पर बड़े करम किये हुए सुर आप में है अच्छा अब क्या है कि थोड़ी सी वो होती है क्यूंके आप फरस्टेम आए हैं तो आप खुश रहे हैं आपने अच्छा परफॉर्म किया है सर मैं आपकी इजाज़त से एक कंटेस्टेंट की मुझे मार्जन मिलती है ना मैं इसको सेलेक्ट कर रही हूं मुझे लगता है यह करेगा सही आगे जाके यह इस वक्त यह जो सारा कुछ हुए ना उसकी वज़ा से इसका एक मेंटल स्टेट वो है मुझे सिरफ एक कंटेस् सर्टी गोटेन उबाड के मैं भी यही बात कहने जा रहा था कि कभी कबार आप लोग अपने जजबात में अपनी आगे फ्यूचर के जो बहुत अच्छे प्लान होते ना वो आप उनको बिलकुल खतम कर देते हो आपका वो फैसला और हमारे प्र्डूसर का फैसला जो था क तुके हम तो यहां से उठनी सकते थे ब्रेक में फिर जुगन ने कहा है और आप आईो अब यह फाइदा हो गया के जुगन She's fighting for you. You know, thank you. You need to practice. You have potential, but you need to practice. Yeah, she's very right. You also need to practice. And he is not in that strength you know. अब भी वो स्ट्रेंट पे नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि नेक्स्ट वीक में जब हमारा प्रॉपर कॉम्पटिशन चुरू होएगा यह अपने आपको प्रूफ करेगा यह मेरी सोच है अब टो अब हमारा प्रॉपर को प्रॉपर नहीं है कर दो कर दो कर देंगे कर दो कर दो कि अब इतना बच्चों का वैसे तरहानी निकला हुआ जितना म्यूजिक चला के मजीद उनका निकाल दिये सौरी मैं तो बड़ी नॉन सीरिश खातून हुए बड़ी नॉन धान पिटरी है फाइनल बच्चे जाने में तो असादू बच्चे को जाते जाते अच्छा चले मैं यह आ जाती उसे पहले कि मुझ पर कुछ पेंका जाए सर मैं अपके पीठ पीछे कड़ी हुए अपने तो आप सर जी आप इन बाकियों के साथ जो करना करें मैंने अपना साइट पे कर लिये पेरी बात तो यह है जी कि अभी हमने यह सोचा है और प्रफॉर्मस इस बहुत अच्छी हुई है मेला अच्छी है आप क्यूंके बहुत सारे बच्चे इसे एसे नहीं है इसमें जो प्रॉफेश्नली कुछ करते हो कोई कह रहा है मैं घहर पे गाता हूं कोई कहता है मैं अपने दोस्ते के साथ गाता हूं तो यह बड़ी बात है कोई जैसे वो नात्खान हैं तो वो नात्खानी के बाद उन्होंने गाने में भी हिस्सा ले लिया वेरी गूड अच्छा अब ये है कि हमें कुछ मैयार देखना होता है हमारी भी अपनी एक स्ट्राटेजी है कि इस तरह से हम देखेंगे सो जो ओवराल रिजर्ट बनाया गया है उसको मैं अनाउंस करूंगा तो उनसे मैं कहूंगा कि वो हमारे पास इदर आएंगे इदर हमारे पास आते जाएंगे इंशाला सबसे पहले मैं बुला रहा हूँ जी बिलाल शौकत को आप तालियां बजाएए और इसके बाद हैं मैंने उनको इसलिए स्लेक्ट किया है कि वो सिर्फ और सिर्फ रिदम में थोड़ी उन्होंने की लेकिन ये बात नहीं है ये मैं कह सकता हूँ कि वो रिदम में नहीं गाएंगी वो बहुत प्रैक्टिस करेंगी आज से ही और रिदम में गाएंगी और उनका नाम है नायाब जोरा जहरा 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 लिखा हुआ है स्पैलिंग भी सही लिख्या करो अच्छा उसके नहीं लिखा हमने लिख्या है चलो ठीक हो गया अच्छा जी अप है अली रजा थोड़ा अच्छा जैंगो नस हमने आगे काम करना है अच्छा जादा हमने सौंग की तरफ जारा है यहां नहीं हम लेतरा हो ना अच्छा अच्छा वेरी गूड एंड नाव इस एम बिलाल अमर फ्यास अपने नहें यहांज ना यहां बात कर ले ती दहींन यहांश यहां अट रहे नाव अवा सर के नॉट बात कर लेथी था तो जी ओवर राल यह लोग स्लेक्ट हुए हैं आप बहुत अच्छा गाए यह थोड़ा आप से अच्छा गाए इन में कोई रंग और नजर आया है बाद समय नहीं है यानि अभी हम इनको किसी और इम्तिहान में डालेंगे आपको किसी और इम्तिहान में डालेंगे तो आप जाएंगे यह मैं बिल्कुल चैलेंजिंग कह रहा हूं यहां पर कहीं इन सूर्तों को देखे आप यह ना सोच लें कि यह क्या हुआ है क्योंकि आता है बंदे के दिल में क्योंकि हर बंदा अपने अपने ताइं बहुत बहुत परफेक्ट है लेकिन इनको अभी कोई इम्त करेंगे जैसे आपको कहा है और सर आपका इतने सालों का टीचिक देखे ऐस चांस नहीं दिया जाएगा नो जो डिसिजन ली जाती है और दूसरी यह बात हमें म्यूजिकली म्यूजिक का टोन चाहिए अब मैं आपको अपन बात बता कूँ डाट वोस नॉजिक जो गाने का टोन होता है वो नहीं है आपने अभी स्टार्ट लिया है इसमें जंप करने हैं आप बहुत अच्छी माशाला से जो आप कर रहे हैं वो हमने जज़ कर लिया ठीक है और आपकी आवाज बड़ी खुबसूरत है बाइब अच्छी है लेकिन उसका एक पैटरन है वो वहाँ प अच्छी ताइम और उविसली जो पहले हमारे पास आ चुके होगे लोग और वो जब वापिस आएंगे फिर से अउडिशन करने के लिए तैयारी करके तो अविसली प्रेफरंस हम आपको ही देंगे मैं बलंटली बता रही हूं और इसमें कोई अनफेर बात नहीं है क्योंक अब आपस मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूं आप भाईया आपकी आवाज बड़ी खुबसूरत है एक ढूद एक दिन की कब सुबाद के एक ब्रेक में जाने दे एक दिन की कल सुबा मिलेंगे दस बजे इंड़ी रही है झाल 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 झाल